हेलो दोस्त, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। आज जो वैकेंसी आ रखी है इंडियन रेलवे के द्वारा, ये बम्पर भर्ती का एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे अलग-अलग टाइप के पोजीशन रहेगी, जैसे कि जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी इन्होंने निकाली है। उसके अलावा यहाँ पे सीनियर सेक्शन इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी, सेफ्टी इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी, साइट इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पे सुपरवाइजर के पदों के लिए वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है। और सैलरी बहुत बड़ी है, मतलब कि यहाँ पे जूनियर इंजीनियर का सैलरी रहेगा लगभग स्टार्टिंग सैलरी आपका छत्तीस हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से देखने को मिलेगा। ऐसे ही सीनियर इंजीनियर का सैलरी लगभग पैंसठ हज़ार रुपये रहेगा। यहाँ पे साइट इंजीनियर का सैलरी पैंतालीस हज़ार रुपये रहेगा और हर पोजीशन का सैलरी अलग-अलग देखने को मिलेगा। इसके अंदर ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हो, आप इसके लिए एलिजिबल हो। क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं, इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपने यहाँ पे बीटेक कर रखा है या फिर बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है, बिल्कुल आप एलिजिबल रहेंगे। और ये आपका एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जिसके अंदर जो आपका हायरिंग होने वाला है वो आपका डायरेक्टली इंटरव्यू के बेस पे हायरिंग आपको देखने को मिलेगा। कोई भी आपका एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्टली आपको जाना है और वहाँ पे जाके इंटरव्यू को देना पड़ेगा। और कैसे आपको अप्लाई करना है, इसमें जो ऑफलाइन फॉर्म रहेगा कैसे आपको भरना है, वो मैं आपको डिटेल में इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अच्छे से देखेंगे तब आपको प्रोसेस समझ में आएगा और आप इसको अप्लाई कर पाओगे। और यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक तो बनता है, इससे हमारा भी मोटिवेशन बना रहता है। जब आप वीडियो को लाइक करते हो, हमने मात्र यहाँ पे 900 प्लस लाइक का टारगेट रखा है। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर देना, कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बता दीजिएगा। फायदा आपको ये मिलेगा कि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवा के दूंगा जो आपने मुझको बता रखा है। बताना यह है कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, जैसे आपने आईटीआई कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, कौन सी ब्रांच से कर रखा है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस होल्डर हो, या फिर आप कौन से लोकेशन में जॉब को सर्च कर रहे हो। और यदि आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में एक लिंक दे रखा है कनेक्ट विथ मी का, सिंपली उस पर क्लिक कर देना, ये टैब ओपन होगा। जो भी प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हैं उस पर क्लिक करके आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, बात कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है फ्रेशर रिज्यूम फॉर्मेट, आप इस पर क्लिक करके रिज्यूम को डाउनलोड कर सकते हैं जो कि पीडीएफ के फॉर्मेट में रहेगा। फिर आप उसको एडिट भी कर सकते हैं पीडीएफ एडिटर एप्लीकेशन की हेल्प से, जो कि आपको प्ले स्टोर पे मिल जाता है। तो इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों डायरेक्टली मैंने ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर रखा है, स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। और ये नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है रेल विकास निगम लिमिटेड के द्वारा, जो कि आपका एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेज आपको देखने को मिलेगा, सरकारी कंपनी आपको देखने को मिल जाती है और रेलवे के सेक्टर के अंदर एक कंपनी काम करती है। एंड यहाँ पे आपका जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो आपका पुणे मेट्रो प्रोजेक्ट यहाँ पे चल रहा है, उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे इन्होंने वैकेंसी निकाला है diploma B B tech candidate के लिए। और अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। सिलेक्शन आपका इंटरव्यू के बेस पे होने वाला है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दो दिन आपका इंटरव्यू चलेगा, एक, एक तो आपका चलेगा 29 अप्रैल को, दूसरा आपका चलेगा यहाँ पे वो आपका 30 अप्रैल को चलेगा। तो आपको जाना पड़ेगा और अपने इंटरव्यू को यहाँ पे जाके देना पड़ेगा। लोकेशन क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। और यहाँ पे एक एप्लीकेशन फॉर्म भी है जो कि आपको सबमिट करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट के बारे में बता रखा है एंड यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसी रहेगी। स्टार्टिंग में कॉन्ट्रैक्ट आपका पाँच साल चलेगा, फर्दर उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो चलिए वैकेंसी के बारे में जान लेते हैं। देखिए, प्रोजेक्ट मैनेजर के पदों के लिए वैकेंसी है, डिप्टी प्रोजेक्ट मैनेजर के पदों के लिए वैकेंसी है। उसके अंदर क्वालिटी एश्योरेंस इंजीनियर का वैकेंसी रहेगा, बेसिकली जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी है, सिविल इंजीनियर का वैकेंसी है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंजीनियर का वैकेंसी है, ऑफिसर के पदों के लिए वैकेंसी है, प्लम्बिंग इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी है, सेफ्टी मैनेजर के पदों के लिए वैकेंसी है। ये आपकी जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी। इलेक्ट्रिकल में जूनियर इंजीनियर आपका यहाँ पे रहेगा जो कि आपका सेफ्टी डिपार्टमेंट में रहेगा। सीनियर इंजीनियर का पोजीशन रहेगा सेफ्टी डिपार्टमेंट में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की पोजीशन रहेगी, फायर मैनेजर की पोजीशन है और भी बहुत सारे आपके पोजीशन देखने को मिलेंगे। कुछ पोजीशन का इंटरव्यू आपका 29 अप्रैल को रहेगा, कुछ पोजीशन का रहेगा यहाँ पे आपका 30 अप्रैल को। तो दोनों दिन में से कभी भी आप जा सकते हैं और अपने वॉक इन इंटरव्यू को दे सकते हैं। यहाँ पे जाना कहाँ है, ये आपका ये दे रखा है एड्रेस, इस एड्रेस पे आपको जाना पड़ेगा जो कि आपका न्यू दिल्ली का रहने वाला है। यहाँ पे जाके आपको अपने वॉक इन इंटरव्यू को देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है, पूरा डिटेल में यहाँ पे दे रखा है। मैंने आपको बता भी दिया है कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसी यहाँ पे इन्होंने निकाली है। ये आपका एक पब्लिक सेक्टर यूनिट की कैटेगरी में आता है और इसके अंदर पुणे मेट्रो प्रोजेक्ट चल रहा है, उसी के रिगार्डिंग ये नोटिफिकेशन जारी किया है। वैकेंसी डिटेल के बारे में जानें तो यहाँ पे डिटेल ऑफ वैकेंसी के बारे में दे रखा है, कंपनी के बारे में दे रखा है और यहाँ पे लोकेशन आपका जो रहेगा पुणे मेट्रो प्रोजेक्ट रहेगा जो कि आपका रेल विकास निगम लिमिटेड के अंदर ये अभी चल रहा है। एंड यहाँ पे सीरियल नंबर दे रखे हैं, पोस्ट के बारे में बता रखा है कितनी पोस्ट रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, एक्सपीरियंस कितना रहेगा और वॉक इन इंटरव्यू क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी है। तो सबसे पहले हम जूनियर इंजीनियर की जो वैकेंसी निकाली है इन्होंने उसके बारे में हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे चलते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं कि आप देख सकते हैं कि ये जो वैकेंसी आपकी रहेगी इसमें आपका देख पा रहे हैं कि सीनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी है, इसमें बीटेक मांगा है, तो अगर आपने बीटेक कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी है सेफ्टी डिपार्टमेंट में, इलेक्ट्रिकल आपका डिपार्टमेंट रहेगा। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल में अप्लाई कर सकते हैं, दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है दोनों जगह। सीनियर इंजीनियर में भी दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है और जूनियर इंजीनियर के अंदर भी दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है। उसके अलावा यहाँ पे आपका सीनियर इंजीनियर की वैकेंसी है फायर एंड सेफ्टी के अंदर। तो अगर आपने बी बी टेक कर रखा है, अगर आपने, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं फायर एंड सेफ्टी के अंदर। और यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना ज़रूरी है। उसके अलावा यहाँ पे आपका हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी है, एमबीबीएस वालों के लिए डिस्कस नहीं करेंगे। इन्वायरमेंटल इंजीनियर की पोजीशन है, बी बी टेक कर रखा है, एमएससी कर रखा है, एम टेक कर रखा है। अगर आपने यहाँ पे इन्वायरमेंटल साइंस में इंजीनियरिंग विथ एक्सपीरियंस अगर आपके पास है मेट्रो प्रोजेक्ट का पाँच साल का, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा सीनियर इंजीनियर के पदों की वैकेंसी है, ट्रैफिक डिपार्टमेंट रहेगा, या आपका डिप्लोमा कर रखा है अगर आपने ट्रैफिक एंड ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग और प्लानिंग के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बस एक साल का एक्सपीरियंस मांगा है। और यहाँ पे वेलफेयर ऑफिसर की वैकेंसी है, तो अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, पीजी डिप्लोमा कर रखा है, अगर आपने यहाँ पे आपका जो लॉ रहेगा उसके अंदर लॉ में या फिर इंडस्ट्रियल रिलेशन में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का एक्सपीरियंस है, तीस तारीख को ये आपका वॉक इन इंटरव्यू रहेगा। और भी वैकेंसी है, जैसे कि हम देख लेते हैं यहाँ पे चीफ इंजीनियर की वैकेंसी है, इसके अंदर आपका बारह साल का एक्सपीरियंस मांगा है, इसको डिस्कस नहीं करते। हम देखते हैं सबसे पहले प्लम्बिंग इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी, डिप्लोमा कर रखा है या फिर बी बी टेक कर रखा है सिविल में, अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल का इधर एक्सपीरियंस मांगा है। सबसे पहले हमने कम एक्सपीरियंस की वैकेंसी को डिस्कस किया, उसके बाद यहाँ पे जो पाँच साल के एक्सपीरियंस की वैकेंसी उसको डिस्कस कर रहे हैं। ये आपका सिविल इंजीनियर की वैकेंसी है, बी बी टेक कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है सिविल में, अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल तक का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। उसके अलावा आपका जो रहेगा क्वालिटी एश्योरेंस इंजीनियर की वैकेंसी है, डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, सिविल में अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल तक का एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने मांगा है। उसके अलावा यहाँ पे हाई एक्सपीरियंस की वैकेंसी है, इसको हम देखते नहीं है। अब चलते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। जो आपका यहाँ पे रहेगा एक्सपीरियंस और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया काउंट होगा वो आपका एक अप्रैल दो हज़ार आपका चौबीस तक यहाँ पे काउंट होने वाला है। वॉक इन इंटरव्यू का जो समय रहेगा यहाँ पे ग्यारह बजे से आपका वॉक इन इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा। एक महीने के अंदर ही आपको ज्वाइनिंग यहाँ पे करना पड़ेगा। डायरेक्टली आपको जाना है और वॉक इन इंटरव्यू को देना है। इसके अंदर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा और इंटरव्यू आपका रहेगा। ट्रैवलिंग जो आपका अलाउंस रहेगा कंपनी प्रोवाइड नहीं करवाएगी, साफ साफ यहाँ पे उन्होंने मेंशन कर दिया है। आपको खुद के पैसे लगा के यहाँ पे जाना पड़ेगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है ये सब कुछ यहाँ पे दे रखा है। सारे डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने पड़ेंगे और जब भी आपका इंटरव्यू है, चाहे वो आपका 29 अप्रैल को या फिर 30 अप्रैल को, तो आपको जाना पड़ेगा और ये सारे डॉक्यूमेंट लेके जाने पड़ेंगे। उसके अलावा यहाँ पे इन्होंने एक एप्लीकेशन फॉर्म दे रखा है। मैं आपको नोटिफिकेशन का लिंक टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा दूंगा। ये एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल लेना है और प्रिंट आउट निकालने के बाद इसको मैनुअली फिल करना पड़ेगा और मैनुअली फिल करने के बाद जो भी आपके रेलेवेंट डॉक्यूमेंट है वो आपको साथ में लेके जाने पड़ेंगे। जब भी आपका इंटरव्यू है डेट के अकॉर्डिंग आपको जाना है, चाहे वो आपका 29 अप्रैल को, चाहे वो आपका 30 अप्रैल को, जब भी आप जा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग इसको फिल करिएगा। कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, फोटो लगा देना, नेम आ जाएगा। ये सब कुछ आपको नॉर्मल सा फॉर्म है। इसको फिल करने के बाद जो भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट है उसकी xerox copy with self attested. Self attested मतलब कि आपको जो भी आप जेरॉक्स कॉपी अटैच कर रहे हैं उस पर आपके सिग्नेचर होने चाहिए और यहाँ पे डेट और टाइम यहाँ पे मेंशन कर देना है और क्या यहाँ पे आपके सिग्नेचर आ जाएंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट लेके आपको जाना है और अपने वॉक इन इंटरव्यू को अटेंड करना है। मैं आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे ही वीडियो अपलोड होगा उसके 15 मिनट के बाद ये पीडीएफ आपको हमारे ऑफिशियली टेलीग्राम चैनल naukari wala पे मिल जाएगा। तो इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करेगा, शेयर करेगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब आप सर्च कर रहे हो। ऑल the very best, जय हिंद।